ज़रूरत पड़ने पर मैं हमेशा उसकी मदद करता हूँ। ज़रूरत पड़ने पर उसने मुझे पैसे नहीं दिए। ज़रूरत पड़ने पर मैं आपको बुला लूँगा। ज़रूरत पड़ने पर हम वहाँ ज़रूर जाएंगे। गाइस, ऐसे sentences हम अपनी डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत यूज़ करते हैं। english में हम इन्हें कैसे बोलेंगे, चलिए देखते हैं। ज़रूरत पड़ने पर या फिर ज़रूरत के समय, दोनों तरीके से हम इसे प्रोनाउंस करते हैं। english में हम इसके लिए यूज़ करते हैं incaseofneed. incaseofneed. चलिए देखते हैं ऐसे यूज़ कैसे किया जाता है sentences में, रूल क्या है। सो गाइस, ऐसे sentences को बनाने के लिए सबसे पहले हम यूज़ करेंगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है और सेंटेंस के एंड में यूज़ करेंगे incaseofneed. आप चाहें तो सेंटेंस के बाद कॉमा भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं incaseofneed. चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, ज़रूरत पड़ने पर मैं हमेशा उसकी मदद करता हूँ। I always help him in case of need. तो यहाँ पे आई ऑलवेज हेल्प हिम ये हमारा सेंटेंस है जो कि प्रेजेंट में है। incaseofneed हमारा स्ट्रक्चर है। I always help him in case of need. ज़रूरत पड़ने पर उसने मुझे पैसे नहीं दिए। He didn't give me money in case of need. He didn't give me money in case of need. तो ये पास्ट में था, इसलिए हमने फर्स्ट जो सेंटेंस है वो पास्ट में यूज़ किया। He didn't give me money in case of need. ज़रूरत पड़ने पर मैं आपको बुला लूँगा। I will call you in case of need. I will call you in case of need. ज़रूरत पड़ने पर हम वहाँ ज़रूर जाएंगे। We will definitely go there in case of need. We will definitely go there in case of need. So guys, ये था आज का स्ट्रक्चर विद एग्जांपल्स हमने इस वीडियो में लर्न किया। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर आपको पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. Next मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू स्ट्रक्चर के साथ। Till the time all the best, good luck, bye bye.